नमस्ते, चिबाई, ये मेरा 2023 का सबसे पहला फेस्बुक लाइव है और मैं आप सबको सबसे पहले नया साल का 2023 का शुब कामना देना चाहता हूँ आपने बहुत मेसेजिस भेजा है मुझे मेरे हेल्थ के बारे मेरे स्वास्त के बारे पूछने के लिए कि आपका तबेद कैसा है पहले से काफी ठीक है और मैं आप सबको धन्यवाद हम बाई बोलना चाहता हूँ क्योंकि आपने घर में मेरे लिए प्राथना किया पूजा किया प्रेयर किया दुआ मांगा और आज थोड़ा सा हेल्थ ठीक हुआ है कमजोरी अभी भी है लेकिन मैं पूरा उम्मीद करता हूँ कि थोड़े दिन के बाद मैं फुली फिट होकर मैदान में जमीन में आकर आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर अपना मुव्मेंट को जारी रखूँगा आपने इतना प्यार दिया है मुझे मुझे खबर मिला कि गाओ गाओ से बुरे औरत लोग ने मा लोग ने मेरे लिए पूजा किया है प्रात्ना किया है आपने इतना प्यार दिया है मुझे बुबागरा को आपने इतना प्यार दिया है और बुबागरा भी आपको बोलना चाहता है ये नया साल है 2023 I love all of you all आप एक बात सम्मझ लीजी आज जो भी मैं हूँ जो भी मैं कर रहा हूँ अपने लिए नहीं आपके लिए कर रहा हूँ जो गाउं में उमीद लगा कर बैठा है कि इस बार हमारा बुबागरा हमको कुछ देगा इस बार हमारा बुबागरा हमारे तिप्रासा हमारे तुप्रा के सब लोगों को कृष्चिन हो हिंदू हो मुस्लिम हो इसाय हो कोई भी हो बुद्धिस्ट हो हमें कुछ मिलेगा हमारा भवेश्य हमारा नेक्स जेनरेशन को कुछ मिलेगा मैं आपको बोलता हूँ एक बात तो पक्का है कि मैं अपने लोगों को बहुत प्यार करता हूँ और अपने लोगों को कुछ दो है आज फेस्बुक लाइफ 2013 मेरा सबसे पहला फेस्बुक लाइफ है और इस लाइफ में मैं आपको एक चीज ख्लेली एक मेरा मेसेज है आज के लिए आज से चार साल पहले मादब बारी में आठ जन्वरी को जब हमारे निहत्ते अनाम, स्टूडन्स, सिरिजन्शिप अमिंड्मिन एक्ट के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे उस समय हम सब ने देखा कि पुलीस ने निशाना देखकर हमारे प्रोटेसा को बूली से मारा थे और ये बात बहुत क्लियर है कि उस दिन जब हमारे लोगों को जिनके हाथ में कुछ हतियार भी नहीं था उनको जब आपने निशाना देखकर हमारे लोगों को मारा उस दिन आज भी मेरे दिल के अंदर है ये जो जखम है वो आज भी हमारे अंदर है उसके बाद हमने सब ने देखा कि जब एम्बिलन्स में हमारे खायल लोगों को ले जाया जा रहा था आज जब हमारे लोगों को पीटा गया आज जब हमारे लोगों को ऐसा इस तरीके से टार्गिट किया जाता है और मैं आपको एक बात ख्लेली बोलना चाहता हूं कि जब सुनु निगम का इस दिन कॉंसर्ट हुआ तो स्टेज कॉलाप्स वा बहुत दुख का बात है बहुत दुख का हाथसा है तो इमीजिटली हमारे मुख्यमंत्री जीबी हॉस्पिटल गए अच्छे अच्छा है गए आयलेस गए देखा जो घायल थे जब हमारे मादब बारी में हमारे लोगों को बोली मारा गया कोई मंत्री के एस्कॉर्ट या कॉन्वोय में कोई साधारन इंसान बीच में आ जाता है तो हमारे मंत्री लोग ये एमपी लोग ट्राफिक पॉंस्टिबल को सस्पेंड करते हैं लेकिन पाँच आदमी को गोली मारा गया और एक ओफिसर भी ट्रांस्वर नहीं हो सस्पेंड नहीं है क्यूं है तुरुप्रा में दो कानूग एक हमारे लिए और एक सब के लिए क्यूं ये जो मादबारी का इंसिडिन्ट है ये हमें याद दिलाता है कि हम अपने ही राज्य में अपने ही जमीन में हमें अलग करकर हमें वंचित करकर ये साशन्व किया जाना है हम नहीं भूलेंगे हम नहीं भूलेंगे और मैं अपने लोगों को तुरुप्रा के लोगों को एक बात बोढ़ना चाहता हूँ यह जो discrimination होता है यह आम नागरेक नहीं करता तुरुपरा के सब लोग अच्छे हैं जो जनता है तुरुपरा का जो आम नागरेक है बिंगॉली हो मनीपूरी हो तीप्रासा हो मुसल्मान हो फ्रिश्चिन हो जो सब अच्छे हैं प्रॉब्लम है कि हमारे नेता लोग समझते हैं कि वो हमारे जो आम जनता उनसे ज़्यादा बढ़े है लेकिन ये अब नहीं चले हम ब्लैक डे अबजर्व करेंगे क्योंकि उस दिन एक मेसिज दिया गिया कि अगर आप प्रोटेस्ट करोगे जो आपका constitutional right है CA के प्रोटेस्ट करने के लिए हमें समेधानिक अधिकार दिया गिया है हमने कोई गेर कानूनी प्रोटेस नहीं किया था उस दिन जो स्टूडन्स ने गेर कानूनी प्रोटेस नहीं किया था लेकिन उस दिन हमारे संग जो सुलुप किया गया वो हमें मेसेज देने का एक तरीका था कि आप अगर जादा आवाज उठाएंगे तो आपको इस तरीके से हम रियाक्ट करेंगे ये देश आपका नहीं है सिर्फ ये देश हमारा भी है ये देश में सिर्फ आपका आवाज नहीं चलेगा ये देश में हम सबका आवाज चलना चाहिए ये जो सम्मेधान बाबा साहब बेटकर ने बनाया है लिखा है उसमें क्लेली लिखा गया है कि ये देश सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं है ये सब का है और आप हमारा आवाज को बंद करने की कोशिश करेंगे तो हम अपना आवाज और जोर से उठाएंगे ये देश एक धरम का नहीं है एक मधब का नहीं है ये देश सिर्फ एक जाती का नहीं है ये देश हम सब का है और ये देश एक सोच का नहीं है, ये देश हर सोच का है ये देश को एक आइडियोलिजी ने नहीं बनाया ये देश में हर आइडियोलिजी को जीने का एक अधिकार है और आठ टारिक को हम लोग ब्लैक डे अब्जर्ब करेगे इससे पहले भी मैंने ये जो राजभवन अभ्यान था हमारे मौथा के खिलाफ मैंने देखा दो तीन भाशन किसी ने कहा कि थांसा का मतलब क्या होता है जो थांसा का मतलब नहीं समझता है जो एकता का मतलब नहीं समझता है वो हिंदुस्तान का मतलब नहीं समझता है थांसा का मतलब एक्ता होता है थांसा का मतलब भायचारा होता है थांसा का मतलब युनिटी होता है अगर आप ये देश को मजबूत करना चाहते हो ना अगर आप हिंदुस्तान को मजबूत करना चाहते हो ना तो थांसा का शब को समझ लेना चाहिए आपको जो लोग बोलते ये थांसा क्या है उनको समझना चाहिए कि थांसा नहीं रहेगा तो देश नहीं रहेगा थांसा नहीं रहेगा तो भाई भाई से लड़ेगा थांसा नहीं रहेगा तो समाज चूटेगा थांसा नहीं रहेगा एकता नहीं रहेगा तो चाइना अमेरिका पाकिस्तान हमें तोड़ने की कोशिश करेगा थांसा का मतलब एक्ता होता है एक्ता से ही देश आगे बढ़ता है एक्ता से ही दोफा आगे बढ़ता है और आप जो लोग थांसा के बारे बोलते ही ये थांसा क्या है एक बार फिर से जाकर अपने स्कूल का किताब को खुल के पढ़िए ये देश थांसा से बना और ये जो हमारा तीपरासा है वो थांसा को तोरने अब नहीं दे किसी और ने बोला कि ये लास्ट फाइट क्या है मैं आप से पूछना चाहता हूं नेता लोग next election के बारे सोचते हैं मैं next election के बारे नहीं सोचता हूं मैं next generation के बारे सोचता हूं मैं अगला generation के बारे सोच रहा हूं मैं next generation के बारे सोच रहा हूं और आप next election के बारे सोच रहे हैं हमेशा पांच साल के बार election होगा पैसा फेका जाएगा और हमारे vote को खरीदा जाएगा election खतम हमारा पवश्य भी खतम इलेक्शन खतम, दिल्ली के नेता लोग वापस चले जाएंगे दिल्ली, त्रिपुरा का क्या होगा, हमारे घर में बिजली नहीं आएगा, स्कूल में सिक्षा नहीं मिलेगा ठीक से, हॉस्पिटल में दवाई नहीं मिलेगा, डॉक्टर को काम करने के लिए मशीन नहीं नौक्री नहीं मिलेगा, दिल्ली का नेता फिर से आएगा, फिर से आपको प्रॉमिस करेगा, जो 75 साल से होते रहा है, इलेक्शन खतम, वापस दिल्ली और त्रुपुरा जैसा था, वैसे ही रहेगा, अमारे त्रुपुरा के लोग, आप असली सवाल पूछो, रस्ता क्यों नहीं बन रहा है, नौक्री क्यों नहीं मिल रहा है, आदमी आज भी क्यों गरीब है त्रुपुरा में, आज आसाम में लोगों के पास पैसा आ गया, नागालैंड में आ गया, मीजोराम में आ गया, म नेकिन ठुमडा का जो व्यक्ति है, जो नाग्रिक है, क्यों इतना गरीब है, क्यों इतना वन्चित है, क्यों भी आज हमें रेगात में, रास्ते में पत्थर तोड़ कर, हमें अपना घर चलाना पड़ता है, क्यों? क्या रोक रहा है आपको? आपके पास तो बहुत पैसा है आपके पास तो करोड करोड पैसा है तो ये पैसा आप सिर्फ election के सामें क्यों announce करते हैं election के एक मेहने पहले ही आपको क्यों नीन से आप उठकर बोलते हैं कि तुरुपरा को हम ये देंगे तुरुपरा को हम भो देंगे तुरुपरा को इतना करोड रुपया देंगे पांच साल तक आप क्यों सोके बैठे थे इलेक्षिन के पहले ही आप क्यों उड़ते हैं तुरुपरा के लोगों को क्यों बेकूव बनाते हैं ये आप एक साल पहले अनाउंस नहीं कर सकते थे, ये आप छे मैने पहले अनाउंस नहीं कर सकते थे, election के पहले मेरे तुप्रा के प्यारे लोग ये आएंगे फिर से वादा करेंगे, election खतम वापस वही जो हमारा condition था वही रहेगा, आप लोग एक बात तै कर लो सिस्टम को चेंज करना है कि नहीं अगर सिस्टम को चेंज करना है तो अपने उपर विश्वास करो अपने उपर विश्वास करो ये सिस्टम सड़ चुका है हमारे तुरुपडा के लोग बहुत अच्छे हैं सब लोग सीधे हैं, सिंपल हैं, इमानदार हैं और हमें बेकु बनाया जाता है हमारे लीडर लोग खराब है, हमारे लीडर कुछ सब नहीं, कुछ लोग स्वार्थी हो गए है थोड़ा पैसा मिला तो अपने आईडियोलजी को कंप्रिमाइस करो थोड़ा पैसा मिला तो अपने सपोटर को अपने लोगों को बेकू बना कर बेश दो ये पैसा ना पूरे जिंदगी आपके जेब में आपके बैंक पे नहीं रहेगा हमें अधिकार चाहिए, हमें राइश चाहिए हमारा fight, हमारा survival और existence के लिए है आज मंदिर और मस्जिद के बारे हम बात कर ले हॉस्पिटल के बारे बात करना चाहिए आज हम धरम में बात कर रहे हैं कि इसका ये धरम है, इसका वो धरम है स्कूल में टीचर नहीं है, बच्चे को सिक्षा मिलना चाहिए वो बात नहीं करेंगे आज आज आप ने एक सवाल, मेरे एक मंतरी ने हमारे M.D.C के बारे पूछा कि इसका बाप क्या करता था और ये आज क्या कर रहा है, इतना पैसा कहां आया, इसका बाप क्या करता था हमारे MDC के बारे आपने सवाल पूछा, उंगली उठाए उमा शंकर का पिताजी किसान था और वो आज MDC है, उसका बच्चा कल तुरुपरा का DIG बनेगा वो उसका अधिकार है, एक तीपरा सा DIG क्यों नहीं बन सकता क्या किसान का बेटा पूरा जिन्दगी किसान खेत में काम करेगा उसका बच्चा क्या स्कूल नहीं जाएगा आप किसी के background में क्यों attack करते हो आज अगर एक देश का फ्राइम मिनिस्टर, जो चाई बेशता था देश का Prime Minister है, हम गर्व से बोल सकते हैं कि हमारे देश में एक जो चाई बेचता था वो Prime Minister है, तो एक टीपरासा जो गाउं में काम करता है, पथर तोड़ता है, उसका बच्चा तुरुपरा में Chief Minister क्यों नहीं बनेगा, तुरुपरा में DG क्यों नहीं बनेगा, High Court में Judge क्यो मत भूलो गर्व करो कि मेरा पिताजी किसान था मैं और मेरा बेटा कल कुछ और बनेगा यह आपका अधिकार है और मैं आपको क्लिरी बोल रहा हूँ यह election मैं compromise नहीं होगा हम compromise नहीं करेंगे यह मेरा last fight है आपको मज़ा कोड़ाना है कि क्या है last fight यह मेरा last fight next generation के लिए है यह मेरा last fight मेरे जमीन के लिए है यह मेरा last fight मेरे लोगों के लिए है यह मेरा last fight इसलिए है क्योंकि मैं जानता नहीं हूँ कि मैं कितना दिन जिन्दा रहूं आपके लिए क्या है यह fight पद आपके लिए क्या है यह fight पोस्ट आपके लिए क्या है यह fight और एक election, पावर, यह पावर ना पर्मिनेट नहीं, राइट्स पर्मिनेट है, मैं अपने लोगों को अधिकार देना चाहता हूं, आप अपने पाटी को पावर में लाना चाहते हैं, पाटी से बड़ा लोग होता है, पाटी से बड़ा हमारा नागरिक होता है, पीपल आ बिगर देन दे पार्टी, कुईला जाती, कुईला देश, उलोग पार्टी, देश अपने पार्टी से बढ़ा है, मैं अपने देश से प्यार करता हूँ, मैं अपने राज्य से प्यार करता हूँ, मैं अपने पार्टी को बाद में प्यार करता हूँ, यह सोच रखन चाहता हूँ यह 2023 का इलेक्षिन मैं positively fight करना चाहता हूँ मैं नफरत से नहीं fight करना चाहता हूँ मैं प्यार बाटना चाहता हूँ और यहां में बहुत parties भी है IPFT भी है एंसी दे बर्मा अपने ही रहे भगवान उसके आत्मा को शांती दे लेकिन मैं IPFT से फिर से दर्ख्वास करना चाहता हूँ कुछ नहीं मिलेगा आपका डिमान और हमारा डिमान भी एक ही एक हो जाईए मुझे नाम में कुछ परवा नहीं है एक होकर एक सिंबल में एक party होकर एक आवाज में पब्लिक को थांसा देखना है पब्लिक को कुछ नहीं देख चाहिए पब्लिक को थांसा देखना है एक party होकर एक आवाज में एक सिंबल होकर चलिए फाइट करते हैं मैं रेडी हूँ पब्लिक को जो चाहिए हमारे लोगों को गरीब जनता को यहीं चाहिए गरीब जनता आशा कर रहा है और अगर हम अपने स्वार्थ के लिए हम अपने स्वार्थ के लिए अगर हमने जनता का दिल तोड़ाना तो भगवान भी कभी हमें माफ नहीं करे यह एक right chance से हमें एक ह होने के लिए और मैं आप सबको अपील करता हूं IPFT को अपील करता है नाम में क्या लिखा नाम जो भी होगा आप सिंबल एक होना चाहिए तीपराशा को एक होना चाहिए मुसलमान को एक होना चाहिए हिंदू-BengALIक को मनिपुरी आदिवासी को एक वना चाहिए और एक होकर हमें एक आवास में इस बार फाइट करना चाहिए 2030 should be a great year for everyone I wish you all the best I want you to be positive नफरत मत बाटो, प्यार बाटो नफरत से किसी को कुछ नहीं मिलता प्यार बाटने से ठंसा करने से एकता होता आज जब मादबारी में हमारे आज से चार साल पहले जब गोली मारा गया वो टी एसेफ को गोली नहीं मारा गया वो नेसर को गोली नहीं मारा गया वो मौथा को गोली नहीं मारा गया वो CPM, BJP, कॉंग्रिस को गोली नहीं मारा गया जिस दिन बोली लगा था ना मादबारी में वो बोली ती प्रासा को मारा गाए एक हो ये उठिये प्यार बाटिये और शांती रखिये वाइलेंस नहीं होना चाहिए हम शांती से अपना बात रखेंगे और शांती से आगी परेंगे यह मेरा मेसेज है I love all of you all please be united and don't spread hate or ekhoi I love all of you Belay Belay Nuhambay, Dhanyavad, Kulungtha, God bless all of you all Long live Tipra Motha, Long live Tipra Satopha, Long live Tripura, Long live Thansa, Ekta, Long live India